हीचे आप आपढ़ है नहीं है येचे कि मन्ज पर विराजमान मंत्री परिश्ट के मेरे साथ ही स्रिवार रविशंकर जी, स्रीजेन सेना जी, चंदरशेग घत्रिपुटी, स्रीव बी बी आर मोहन रेड़ी, नेशकों के सभी महनुभाव, मैं सबसे पहले तो आपकी शमायाच ना करता हूँ, क्योंकि पहले कारकमाज सुबे ता ही हुआ था, लेकि मुझे आज कश्मी जाना पड़ा, और उसके काण मैंने रिक्वेस्ट की थी, अगर समय बदला जाए तो ठीक होगा, आपने समय बदला और मुझे आप सबको मिलने का उसर दिया, इसलिए मैं नेशकों का बहुत आभारी हूँ, शायद ही कोई एक संगठन इतना जल्दी एक मूवमेंट बन जाए, आम तोर पर मैंबरसिप होती हैं, मीटिंगे होती हैं, सरकार को मैंमोरेंडम दिये आते हैं, सरकार से अपेक्षाय की जाती हैं, कभी राजी नाराजी प्रगट की जाती हैं, लेकिन नेशकों का करेक्टर वो नहीं रहा, ये समस्ता से ज़्यादा एक बड़ा अंदोलन बन गया और प्रारम में जिसने कुछ मोतियों को नेसकौम के धागे इसके साथ जोड़ दिया अज धीरे धीरे भारत का गवरोगान करने वाली एक बहुत बड़ी सुन्दर माला बन गया है और जब नेसकौम की चर्चा आएगी तो देवांग की जुरूर चर्चा आएगी बड़ा देवांग से अच्छा परिचे था और जब बाइटू के को लेकर के बड़ा तुफान खड़ा हो गया था सारी दुनिया चिंतित थी और उस समय अटल जी की सरकार थी हमारे प्रमोज जी आईटी विपाग को देखते थे और बड़ा इतना खाईब था कि वाईटू के करन पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा अरुज समय देवांग के साथ काम करने का उसरा आया था लिए खेर और लंबे समय हमारे बीच रहे नहीं वो उनको आदर पुर्वा गंजली देता हूं और नेशकॉम जितनी तेज गर्ती से प्रक्रति करेगा उतने ही देवांग के आईडियास हमने हमें हर बार याद आते रहेंगे पचीज साल के कारकाल में जब नेशकॉम प्रारम हुआ तो मैं समरता हूं शायद ये क्षेत्र हंडेड मिलियन की एकनमिस से भी ज्यादा नहीं होगा आज हंडेड फॉर्टी सिक्स बिलियन तक पहुँच गया पचीज साल में इतना बड़ा जम लेकिन ज़्यादा तर जब आईटी सेक्टर की चर्चा होती है ये तो बात माननी पड़ेगी कि आज आईटी में हम जहां पहुँचे हैं उसका एक कारण जो प्रमुक कारण है मुझे लगता है वो प्रमुक कारण है कि इसमें सरकार कहीं नहीं है हम जितने दूर रहे उतने अच्छे है कि जो सारा करिश्वा है वो हमारी युवा पीड़ी का है कि बीच बाइच प्रची साल के नवजवान जिन्होंने उस समय एक शेत्र में प्रवेश किया नेस्कॉम के इस नेटवर्क के माध्यम से लाखों नवजवानों को रोजगार मिला उसर मिले देश की एकनोमी को लाग हुआ भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में कुछ कदम हम भी चले लेकिन इन सबसे भी अलग एक बात जो मुझे हमेशा लगती है कि इस आईटी के कारण पूरी दुनिया को भारत की तरफ देखने का रवया बदलना पड़ा हूँ पहले दुनिया हमें पिछडे अंदसरद्ध हमें डूबे हुए साब सपेरे वाले इसी हमारी देश की पहचान बनी हुई थी लेकिन हमारी नवजमानों ने कंप्यूटर पर उंगले गुमाते गुमाते सारे दुनिया के दिमाग को बदल दिया और विश्व को भारत की एक नई पहचान देने में इस ख्षेत्र का बहुत बड़ा योगदान है और इसके लिए इस ख्षेत्र के साथ जुड़े हुए सभी भारत की इतनी बड़ी महान सिवा के लिए अनेक अनेक अभिनंदन के अधिकारी है मैं आपको बढ़ाई देता हुए आज जिन महानुभावों ने इस ख्षेत्र में योगदान किया है जिन्होंने इनोवेशन के द्वारा नएने एप्लिकेशन के द्वारा अपने स्टार्ट अप इंडिस्ट्रीज को भी बहुत उंचाई पर पहुँचा हैं जिन्होंने इस ख्षेत्र से जो कुछ भी कमाया समाज सेवा के लिए लगाया है जैसे हमारे अजिम प्रेम जी उन सब का मुझे सन्मान करने का आउसर मिला मैं उन सब को रदय से बढ़ाई देता हूं उनके इस एच्विमेंट के लिए नेस्कौम को जन्म देने वालों से लेकर के नेस्कौम को यहां तक पहुँचाने वालों को और नेस्कौम के कारण अपने को आपको भी बहुत उचायो पर ले जाने वालों को भी मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं और मुझे विस्वास है कि आप लोगों के साहस, आप लोगों के प्रयास नई पीडी को भी प्रेणा देगे और अनेग नई चीजों को करने के लिए आस्वस्त आपका कारकम है आई टी इंडिया टूमोरो और आप इनोवेशन्स पर बल दे रहे हैं हम भी कुछ दिनों से डिजिटल इंडिया की दिशा में चीजों को सिंक्रोनाइज करने का प्रयास कर रहे हैं कि वक्त इतना तेजी से बदल चुका है कि जितना महात्मय हाइवेश का है उतना ही महात्मय आईवेश का है इन्फर्मेशन वेश हाइवेश बन गए तो प्रगेदी होगी अगरेंटी जब तक आईवेश नहीं जुड़ता है अधूरी रहा जाती है और इसलिए जब हम डिजिटल इंडिया इस बात को लेकर के चल रहे हैं तो हमारी कालपना है डिजिटल दुरुष्टी से जो इंफ्रास्रक्चर चाहिए भारत के हर्ब नागरी को वो व्यवस्ता कैसे उपलब्द हो उतना वो विस्तार होना चाहिए हम डिजिटल इंडिया की जब बात करते हैं तब सिटिजन सेंट्रिक सेवाएं उसको उपलब्द करानी की ववस्ता हम कैसे विख्षीत करें है हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं तब गवनन्स में हम किस प्रकार से बदलाव लाए और मेरा यह मत रहा है गुड गवनन्स का एक परियाय बन गया है इगवनन्स और जब मैं यह गवनन्स कहता हूं तब मेरी दुरुस्ति से वह इजी गवनन्स भी है एकॉनमिकल गवनन्स भी है और उस रूप में गवनन्स की स्वारी परिभाशा है बदलती जा रही है हम उसको कैसे आगे बढ़ाएं हम आज जहां भी पहुंचे हैं संतोष हो ऐसा लगता है लेकिन जरूरत के हिसाब से देखें तो अभी हम बहुत पीछे हैं बहुत कुछ करना बाकी है इतना बड़ा देश इतने सारे लोग अब कलपना कर सकते जिस देश में बहुत ही नीकट भविस में एक सो क्रोड मोबाइल फोन लोगों के हाथ में होंगे हंडेट क्रोड क्या अब जितना जल्दी आपकी फिल्ड के लोग मोबाइल एप जितनी तेजी से त्यार करेंगे मैं समझता है उतना तेजी से आप मार्केट को कैप्चर देगे और मैं यह जो सला दे रहा हूं उसके लिए कोई कंसल्टंसिफ ही नहीं है इतनी साथ सरफ बैंकिंग लिजिए मैं नहीं मानता वह बैंक में कोई जाने वाला है मोबाइल बैंकिंग पर दुनिया चलने वाली है हम उसको कैसे आगे बढ़ा है मोबाइल गवर्णंस पर चलने वाला है सारी सुविधाएं सारी आवश्यक्ताएं इंसान वहीं से प्राप्त करना चाहता है आप तो देखते हों कि आज एस्ट्रोजर भी मोबाइल कर सुवे क्या करना क्या नहीं करना बता देते हैं हर कोई समझता है कि इसका क्या उपयोग हो सकता है हर कोई अपने अपने तरीके से विक्सीत कर सकता है नेस्कोम ने कभी एजंडा नहीं रखा होगा एक्स्ट्रोजी और आईटी को क्या किये जाए लोकिन लोगों ने कर लिया होगा कहने का ताथ पर यह यह हैं कि पूझा पार करना है तो भी उनको आईटी का सहारा लेना है उसको लेटेस से लेटेस दुनिया की जानकारी चाहिए तो भी उनको आईटी का सहारा ले रहा है अपने कुछ समस्या का समधान करना है तो आईटी से शॉपिंग करना है तो आईटी से वे आज एक प्रकार से इस पर डिपेंडेंट हो गया है और आप आपके परिवार में जो अठारा से नीचे के जितने बच्चे हैं उनका एक ही गुरू है गूगल गुरू और सब चीज उसको ही पूछते हैं आपको नहीं पूछेंगे गर में बी अंदर चर्चा चलती होगी दो भाईयों के बीच में तो अंदर जाकर के पूछकर के देखो यह है तो यह इस रूप में उसने स्थान ले लिया है इसलिए हम कल्पना कर सकते हैं कि इसके व्याप की कितनी संभावनाय पड़ी है और भारत का एक स्वभाव है इन चीजों को एडप करना यह भारत के नेचर नहीं हमारे यहां सामाने से सामाने व्यक्ति भी मैं अपना एक अन अग्मंत्री था तो एक तैसिल ऐसा था कि जहां मुझे पांच-छे साल वहां काम करने के बाद भी जाने का आउसर नहीं मिला था मेरा सभाव रहता था कि मैं जदा जदा स्थान पर पहुंचू इलाके में जाओं लोगों से मिलू यह मेरा अगर रहता था कि वहां मुझे जाना कोई कार्äg बनाओ आब वहां कोई कार्गम बनतों ही कि विकास ही नहीं हुआ ता क्या करें कि मुझे ऐसे ही चला जाओंग बैंकि कुछ करो एक बस को रूट चालो करने का और मुझे वहां जाना है खेर फिर ताइब हुआ कि वहां एक चिलिंग सेंटर बनाएंगे मिल्क कलेक्शन के लिए एक छोटा सा सेंटर खड़ा गए वो को 20-25 लाग का छोटा सा इमारत बना करके चिलिंग सेंटर खड़ा किया अधिवासी लोग रहते हैं और फोरेस्ट होने के कारण वहां आमसभा करने के लिए भी जगा नहीं थी कोई तीम किलोमेटर दूर एक स्कूल थी उसकूल के मैदान में एक आमसभा रखी तो यहां चिलिंग सेंटर का उद्गार्ण करना और फिर वहां जाना तो वहां पर जो मिल्क देने वाली अधिवासी कुछ महलाए थी वो भी उस दिन उद्गार्ण के समाई चिलिंग सेंटर के 25 महलाए उन्होंने बुला के रखा था हम सारा कार्गम किया और मैं देख रहा था वो पचीसों महलाए मोबाइल फॉन से फोटो निकाल रही थी अने आप कलपना कर सकते हैं कि जहां 25 लाग का चिलिंग सेंटर बनना एक बहुत बड़ी घटना सरकार के लिए थी वहां सामान्य मानवी के और भी महला वो भी आधिवासी महला जो दूद फरने आई थी उसके पास मोबाइल फॉन था और फोटो निकाल रही थी तो मैं उन फोटो निकाल के क्या करोगे उन्होंने जो जबाब दिया वो मैं समझतों आपको भी चौकाने वाला है उन्होंने कहां हम जा करके उसको डाउनलोड कराएंगे अब यह आपको भी अंदाज नहीं होगा आप कहां कहां पहुँचे है अगर इस इस शक्ति को पहचान दिया आपने कि आपका जो आखरी क्लाइंट है वो आप से दो कदम आगे है उस नीड को पूरे करने के लिए सरकार इंफरसक्प्याइब खडा करें आप नए इंवेशन करे हैं आपके इनौश महसन को सरकार एडॉप करें आप देखते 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 रिवॉलूशन हो सकता है जी और मैं मानता हूं आने वाले दिनों में GDP का जो अनेक एनेक GDP के संभावना वाले अनेक शेक्टर हैं उसमें एक connectivity बहुत बड़ा GDP increase करना का शेतर बनने वाला है। जितनी जादा जितनी अच्छी, जितनी तेज तेज कनेक्तिविटी उतनी तेज जड़ीपी की संभावना है। यह होने वाला है, इतनी बड़ी तेजी से दुनिया बदल रही है, उस दुनिया को हम कैसे capture करें, आने वाले दिनों में, मेरे मन में एक सवाल है, आप नाराज मत होना, क्योंकि आपने बहुत किया है, देश का सम्मान बढ़ाया है, फिर भी, फिर भी, जो अच्छा करता है, उसी सो तो अपेक्षा होती है भाई, जो अच्छा नहीं करता है, उसको कौन पूशेगा, हाँ ठीक है, बहुत अच्छा ले लो, इनाम ले रहे हैं, आप अच्छा कर रहे हैं, इसलिए मेरी अपेक्षा अरजा ज्यादा, आप अच्छा नहीं करते हैं, तो जाम मैं कुछ बना, क्या टैलेंट में कमी है क्या, यहां से जो गए, उन्होंने जुरूर बनाया, मैं नहीं मानता हूँ कि सरकार ये रुकावट है, हम से बलंद हो, दुनिया में हम पहुंचने के लिए, हम उस लेवल के इनोवेशन पर जाएं, ताकि जगत को चलाने में हमारी व्यवस् यह हो सकता है दोस्ति, मुश्किल काम नहीं है, होलीवूर के फिल्म से भी कम खर्चे में, अगर मेरे देश के नौजवान मार्स पर पहुंच सकते हैं, तो मैं समय तब आप भी कर सकते हैं, यह इनोवेशन की बहुत बड़ी चैलेंज के रुप में लेना चाहिए, कहीं और सब चीजे बने, फिर हम सरव एक क्लाइंट बने, अच्छे क्लाइंट बने, और अच्छे बने, यह हमारा मकसद नहीं हो सकता है, हमने आगे जाने हैं, एक शेत्र ऐसा है, जिसमें बहुत संभावनाएं पड़ी हैं से मैं मानता हूं, मैं दुनिया के जितने राजनेताओं को परधान मंतरी बने के बाद मिला हूं, साइट पचास से ज्यादा से मिला हूं, उसमें पचीस से तीस राजनेताओं से मेरी जो बात हुई है, वो साइबर सिकुरिटी की उनकी चीनता हूं, सारी दुनिया परेशान है, साइबर सिकुरिटी को लेकर के हैं, क्या मेरा अदुस्तान का नवजवान दुनिया को चेंड की नीन सोने के लिए साइबर सेक्यूरिटी के लिए फुल प्रूफ इनोवेशन लेकर क्या सकता है क्या कि बहुत बड़ा मार्केट होगा अब लिख करके रिखेए देख कि फायर वाल से भी काफी आगे बढ़ना पड़ेगा हमने हमने उस सिती पर पहुंचना पड़ेगा और जिसके समन में जानते ही दुनिया को लगेगा हां यार हम चिंतित थे अब शायद हम रास्ता का सारी द ताकत है उस ताकत को साइबर सेप्टी की ज़रुद खड़ी हुई है साइबर सिक्यूरिटी की ज़रुद बड़ी है क्या नेस कौम के द्वारा ऐसे एक टास्क फोर्स बना करके हम ग्लोबली क्या दे सकते हैं यह बस हही है कि यह डाइनेमिक अबस्ता है आप एक करें तो दूसरा करता है अब दूसरा करें तो तीसरा करता है लेकिन ज़्पान चाहिश को भांट बड़ी चिंता मुक्त करने का एक बहुत बड़ा काम हम कर सकते हैं अधरवाइस कि अगर हम मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं इस विशे का मास्टर नहीं हूँ, मैं एक क्लाइंट हूँ, मैं क्लाइंट की रूप में बात करता हूँ, एक सामानी ग्राथ अगर हम ये सिक्यूरिटी नहीं प्रदान करेंगे, वो दिन दूर नहीं होगा, कि बहुत बड़ा वर्ग मोबाइल को छूने से भी दूर रहेगा, उसको लगए गभने नहीं भी है, ये पता नहीं बाते कहां चली जाएजी, चीज़े कहां रेकॉर्ड हो जाएगी, और कर कि इस प्रोसेस को इतना बड़ा थक्का लगेगा, जिसका हम कलपना नहीं कर सकते हैं, और इसलिए आवशक है, हम एश्वरंस पैदा करें, हम विश्वास पैदा करें, बहुत चिंता मत करो, इस जो टेकनोलोजी से तुम जुड़े हो, शुरक्षित है, तुम चिंता मत क अचे को भी प्रोब्लम नहीं है, तुम्हारे अपने डोकिमेंट्स को भी प्रोब्लम नहीं है, उसी प्रकार से, जैसे ये बिजनेस बढ़ा, जो भी वो पोर्टल बना करके आते हैं, वो आगे बढ़ रहे हैं, अब जितनी बड़ी मात्रा में ये डाटाबेश तयार हो र आने वाले दिनों में आपको अपने स्टेटस से नीचे आ करके नया बिजनेस शुरू करना पड़ेगा, स्टेटस से इसलिए मैं कहा रहा हूं कि मैं शब्द परोग ऐसा करने वाला हूं, पब्लिक लाइप में ता आप उचे जाने वाले हो, व्यापारिक जगत में उचे जाने वाले हो, ऐसे दिन आएंगे जब आपको क्लाउड गोडाउन शुरू करने होंगे, अब आप अपने पिताजी को कहोंगे मैं गोडाउन शुरू कर रहा है तो तुम्हारे बुद्धी खराब हो गये क्या आप गोडाउन को लोगे क्या, लेकिन आने वाले दिनों में क्लाउड गोडाउन का एक बहुत बड़ा बीतनेश खड़ा होने वाला है, बहुत बड़ी मात्रा में लोग अपने डॉक्यूमेंट्स, अपनी जहारी बहुता, बैंक, बैंक पुरा का पुरा डाटा आपके क्लाउड गोडाउन के अंदर आकर के रखने के लिए तैयार हो है, गोल ब्लाउन लेने के बाद बहुत लोग होंगे कि गोल ब्लाउन को क्लाउड लॉकर में रखने, क्लाउड गोडाउन एंद क्लाउड लॉकर, ये इतनी बड़ी बड़ा मार्केट की संभावना वाला ख्षेतर बन रहा है, मैं समझता हूँ उसका अपने व्यापक क्लाउड गोडाउन के अंदर अपनी चीजे रखते रहेंगे और सालों साल तक सुरक्षित उन सामें को रखें रखें वो दिन आने वाले हैं, मैं स्वयम, शायद मैं शायद पहला पॉलिटिशन हूँ, जो साउंड क्लाउड का उप्योग करता हूँ, और मेरा अनुभव इतना अच्छा है, साउंड क्लाउड का, वरना मैं पहले यहू के अगल बगल में गुमता रहता था, यूटूब के अगल बगल में गुमता रहता था, अब मैं चला गया वहाँ, और मैं ने देखा है कि मैं बहुत तेजी से, तेजी से बहुत बड़े जगत के साथ जूड गया,müşहह, हम इन इन शक्तियों को अगर पहचानते हैं, और उन शक्तियों को जोड करने के दिशा में प्रयास करते हैं, तो बहुत बड़ा लाब आने वाले दिनों मैं हो सकता है, है समुझे लगता है कि हमारे रविशंकर जी ने कहा कि अमीर और गरीब की चर्चा का एंग नया परामिटर आने वाला है कि और वो है डिजिटल डिवाइड कि डिजिटल डिवाइड से भी अमीरी और गरीबी ना पी जाएगी कि और इसलिए समाज में दो तपके पैदा नहों कि डिजिटल डिवाइड के अवस्था पैदा नहों उसको हमने आगे बढ़ा रहा है कि मैंने देखा है सरकार में एक बहुत बड़ी समस्या रहती है एक तो साइलो में काम करने की उनकी पहले से आदत रही है और अब उनकी डिजिटल एकुविटी भी साैलो में पड़ी है अब मैं आपको एक और मैं मानता हूं मैं तो टेक्नेशन नहीं हूँ लेकिन मुझे लगता है आप कर सकते हैं फिर वही बात आप कर सकते बहुत कहने का मन कर उसकी लेखनी अलग है उसका ग्रामर अलग है लेकिन तांसलेशन हो जाता है सौप्वेर से मतलब इंटर्पूटेशन के लिए आपके पास बढ़िया सी टालेंट है जिसका उप्यों करते हैं अब सरकार के सामने दूसरा सब्दा है किसी यह इत्तनी औलग अलग लोग माल हमको देखर के चले गहें जी अब उस समय जो लोग थे उनको लेने का जरूरी होगा और लेने में ही मज़ा आता होगा क्या हमारी ये जो बिखरी हुई चीजे हैं हर एक अलग अलग अगर लेंग्वेज को आप इंटर्पेट कर सकते हैं बड़ी आसान से एक शॉप्टर से कि यह इस चैलेंग को उठा करके हमारी ये जो रौण डाटा पड़ा है अलग अलग फॉन में पड़ा है उसको हम चाहे उस प्रकार से उसको synchronize करना, उसको interpret करना, उसको form में रखना, कि इस काम को कर सकते हैं, देश के governance में बहुत बड़ा बढ़ावा सकते हैं, क्योंकि आज मैं नया software लूँ और लोगों को कहूं कि देखो बढ़ाव, वो भैंक दो इसमें डालो सारा, तो कहेंगे ठीक है साथ, हम data entry करते मैं नहीं चाहता हूं कि सरकारे data entry में लगी रहें, हमें बढ़ाव चाहिए, और technology के उप्योग से क्या होता है, देखा होगा आपने से, बहुत सी बाते होती हैं जो लिखने, पढ़ने, देखने को मिलती नहीं है, लेकिन मैं बताता हूं, हम लोगों ने, गैस सिलिंडर की जो सबसीडी है, वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर करने की स्कीम बढ़ाएगे, असी प्रसंद ग्राहों तक हम पहुँच गए, करीब बारा करोड लोगों को हम डायरेक्ट ट्रांसफर कर रहे हैं, और ये काम हमने तीस दिन में पुरा कर दिया, कैसे, just with the help of technology, कितना बड़ा एची हुआ और मैं मानता हूं आने वाले दिनों में ये जो प्रश्चाचार के खिलाब लड़ाई है न, उसमें technology बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है, इतना ट्रांसफरन से लाई जा सकती है, हम चाहते ही है लाना, और इससे बड़ी देश की सेवा क्या हो सकती है, ये सिरफ गैस का जो हमने आए, डारेक्ट ट्रांसफर किया है न, मेरा मुटा मुटा अंदाज है, शाए 10% लिकेज तो मैंने बंद कर ही दिया है, कैंजिन 10% याने, थाउजंस अप क्रोड रुपीज है, अभी हमने कोईल एक आउक्शन किया, पूरा टेक्नलोजी का उप्योग किया, इतने बड़े बौड पर पब्लिक में उसको रखा, जिसको बैटना है, सारे पत्रकार भी बैटेते, आउक्शन हो रहा था, 204 कोल ब्लॉक्स, जिसको सुप्रीम कौट ने सितंबर महिने में कहें दिया है, कि ब्रश्टा इतार हुआ है, रत करो, सब फाइदा मुफ़त का उठा के ले गए है, और आपको मालूम होगा, कि एक जगा से चिठी जाती थी, कोईले के ख़दान मिल जाती थी, सुप्रीम कौट ने नेड़े किया, हमने उसका फाइदा उठाया, हमने तीन महेने के अंदर सारी योजना बनाई, ओर्डिनन्स लाए, कुछ लोगों के नाराज की स्वाबा भी कहा, ओर्डिनन्स क्यों लाए, कि सीए जी ने कहा था, कि ये जो कोल ब्लॉल का अवंटन हुआ है, उसमें एक लाग छासी हजार करोड रुपिया का गफला हुआ है, उस समय जब एक लाग छासी हजार करोड अख्वावा में हेडलाइन आई, तो इस देश के नागरिक मानने को तयार नहीं थे, यह यह ते ऐसे लिग दिया हुआ है, यह सीए जी सायद सरकार दोज़े के भिड़ गई होगी, हम भी पॉलिटिकली बोलते तो हुथे लेकिन मन में रहता थे यार इतना होगा क्या, देखो भाई, जिसने समंदर देखा नहीं है, जिसने गाउं का तालाब देखा है, उसको कोई पुझे है, कि समंदर कैसा हो, तो वो क्या बरगा है, क्या बोलेगा बेचारा, किसी को पुझे हैं का बStart बेखा है, तो और गाउं में जो ताला में इसे बहुत बड़ा होता है, अज़ा बोले कितना बड़ा होता है फिर पूदा कि ऐसे हमारी भी मुसीबत ही दिद्ध हम तो कलपनाई नहीं कर सकते इतना बड़ा हो सकता है अभी हमने 19 ब्लॉक का ऑक्षन किया और टेक्नलोजी का उप्योग करके किया पूरी तरह यह अक्षन था सब लोग अपनी बोली अपने कॉंप्यूटर से बोल रहे थे 204 में से सिर्फ 19 का हुआ है C.A.G. का कहना है 204 में 1,6,000 करोर का गफला हुआ है 19 का किया और अब तक 1,10,000 करोर रुपिया की बोली बोल चुके है टेक्नलोजी से ट्रांस्परंसी कैसे आती है इसका ये जीता जागता उदान है और कहीं किसी ने उंगली नहीं उठाई ये जी एक सवाल नहीं खड़ा हुआ है अगर हम इमानदारी से आधुनिक विज्ञान का उप्योग करते हुए नेक इरादे से चीजों को करें क्या आने वाले दिनों में आप इसमें योगदान कर सकते हैं किया और मैं मानता हूँ कि आप लोग कर सकते हैं और आप से मेरी अपेक्षा है अभी हमने कलपना रखी है हम जानते हैं कि टूरिजम का सेक्टर आज दुनिया में अभी हमारे चंद्रशेखर जी टू ट्रिलियन डॉलर का हिसाब बता रहे थे कि टूरिजम का बिजनेश थ्री ट्रिलियन डॉलर का है और सब्सक्राइब में झान गर्ण बढ़ने वाला बिजनेश अधे आज जो टूरिस्ट है कि वह नट वने टेलीफॐन करके जानकारी लेता है ना किताब पढ़ के निकलता है वो Google Map से चलता है, वो Destination Google से तैय करता है, वो IT Profession के द्वारा विवस्ता के द्वारा चलता है, क्या हम भारत का Tourism में हमारे इस Profession के माध्यम से एक बहुत बढ़ा मार्केटिंग कर सकते हैं क्या, हम पूरी दुनिया को प्रभावित कर सकते हैं क्या, और भारत में गरीब से गरीब को रोजगार देने के लिए टूरिजम बहुत बड़ी ताकत रखता है, और एक बार उसको सही चीजे प्राप्त हुआ, मगर इन चीजों को महनत करके करें, डाटाबेज तैयार करके करें, इसली एकसेसेबल व्यवस्ता हैं विक्सीत करें, हम कल मैं चाहता हूं कि देश में 50 ऐसे हरिटेज सिटी में वर्चुल मुजियम तियार किया जा सकता है, देखिए किसी भी देश की विरासत को बचाने समालने में मुजियम का बहुत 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 रोल होता है, लेकिन आज भारत के पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम वर्ल्ट क्ल आप से आगर करता हूं, आईए, वर्चुल मुजियम बनाएए, वर्चुल मुजियम बनाकर बहुत बड़ा नया मार्केट खड़ा करें, तुरिजम के साथ जोड़ें और भारत सरकार तयार है, इस प्रकार के वर्चुल मुजियम को आने वाले दिनों में खरीदने के तुरिसर्स करने वाली उनिवर्सिटी मिल जाएगी, प्रोफिसर्स मिल जाएगे, और फिर आप उसरे से तैयार करें, और इतना यूजर फ्रेंडली बनाएंगे, आप देखिये, टुरिजम को बढ़ावा देने के लिए वर्चुल मुजियम और एकोनोमिकल रहेगा, आप एक मुजियम खड़ा करें, उसका खर्चा और एक वर्चुल मुजियम के बहुत फर्क पड़ जाता है, कि हम उस काम को कर सकते हैं क्या, आने वाले दिनों में, अगर इन चीजों को काम कर सकते हैं, तो मेरे आप से आग रहे हैं, कि आप करें बागी तो सिक्षा है, हेल्थ ह यह काम ऐसे हैं कि बड़े बहुत ही अनिवारिया है, रिमोट एस्ट रिमोट एरिया में हम अगर अच्छी सिक्षा पहुंचाना चाहते हैं, तो टेक्नलोजी बहुत बड़ी ताकत है, लांग डिस्टन एजुकेशन के द्वारा उत्तम से उत्तम सिक्षा हम दे सकते हैं, और हम अगर उसका उप्योग करें, हम बहुत बड़ी सेवा कर सकते हैं, आप कॉर्पोरेट सोचल से रिस्पांसिबिलिटी के नाते कई काम कर रहे हैं, मेरा एक आग्र है, स्वच्छता के लिए आप करें, लेकिन उसके साथ साथ, मुझे बताया कि अठारा सो मेंबर है जिस प्राइमरी स्कूल में पढ़े हैं, जहां भी बच्पन में, गाउं में होंगे, शेयर में, जहां पढ़े हैं, कम से कम उस स्कूल को आप एक e-library डोनेट कर सकते हैं, क्या हैं? आप हमारी नई पीडी को जानकारियों का खजाना खोल दीजीन के साथ, आज मिनिमम्म 20 लाग किताबें e-library के लिए आसानी सुसको उपलब्त हो जाएगा, आज गाउं में 2000 किताबों की लाइबरी बनाना कठीन है, लेकिन आप जहां पढ़े हैं, आपका एक अटेज्मे होगा, आपका भी मन करता होगा, जिस स्कूल ने मुझे बड़ा बनाया, मैं भी उसके लिए कुछ करूँ, आप देखिए, देखते ही, देखते हैं, वो वाइरल की तरह फैलेगा, और फिर e-library के लिए बहुत बड़ा बिजनेस खोल जाएगा, कभी यह है, जो e-library का structure बना के दे देते हैं, आपको e-library service प्रोवाइड करते हैं, साइंस मेंगेजिन, आज हमारा विद्यारती कहां से खर्चा करेगा, इवन मेडिकर स्पूडन के लिए साइंस मेंगे पड़ते हैं, लेकिन हम e-library प्रोवाइड करें, तो कितना साना कर सकता है, इसका आप अ और एक दूसरे को मिलते का चाचा, तुमने ले लिया Apple 6, अगर यह नहीं है तो लगता है कुछ नहीं है, बहुत साल पहले की बात है, मैं एक emergency के दीन थे, तो मैं underground था, पूरी समय खोज रही थी, तो एक परिबार में मैं रह रहा था, तो उनके एक भाई, युके में रहते थे वो आये थो उस दिन, शाम को पहुंचे तो सभी भाई बैठे थे, तो उनके एक छोटे भाई थे, वो बड़े मजा की थे, उन्होंने उनको पूछा, कितने बजे, तो उनके एक आट बजे, नहीं बोले, तरह ठीक से जखो, है, बोले, आठ बजे है, नहीं आप शहीं नहीं बजाए, जरह ठीक से जखे, बोले, आठ बजे, अच्छा, तो मेरी तो टाइसर रुपए के इगड़ी में भी आठ ही बजे है, हमारे देश में 1500 के मोबाईल वाला भी जो उपयोग करता है 15000 वाले मोबाईल वाला भी उतना ही उपयोग करता है लाल बटन लीला गिरिन बटन इससे एक मैं मानता हूं कि सच्पुच में हमने एक मोबाइल गवर्णन्स का रिवालुशन लाना है मोबाइल एप का रिवालुशन लाना है तो बहुत बड़े वर्ग को असी प्रसंट यूटिलिटी नहीं है असी प्रसंट एवरेज असी प्रसंट मैं कहता हूं कितना ही बढ़िया सब्पर वाला मोबाइल फोन ले आई है तेकिन अगर कोई उप्योगी नहीं करेंगे तो फाइदा क्या होगा जी क्या स्कूल कॉलेजेज में इस हमें लोगों को तैयार करना और यही फिल्ड के लोग कर सकते हैं उसकी यूटिलिटी से ताकत बढ़ती है देश की सामाने मानवी की ताकत बढ़ सकती है और उस दिशाम हम कैसे काम करें हमने सोच ला चाहिए आप जानते हैं मैं सोशल मेडिया में काफी एक्टिव रहा बहुत पहले से एक ताकि उसमें आपी लोग होते हैं ताकि मुझे जरा आप लोगों की विचार सुनने का आउसर मिलता है तो मैं उस पर भी रहता हूं माइगाव.in मैंने मेरे कारले से जोड़ करके बरा मैंने देखा है कि मैं कोई भी चीज वहां क्वेस्टन करता हूं अज़ारों लोग मुझे रिस्पॉंड करते हैं मुझे कहीं भाशन करने जाना और मैं पूछता हूं आइडिया दीजिए अज़ारों लोग तुरंद मु कॉंपूटिशन से आया है माइगाव.in पर आया है अभी माइगाव.in के द्वारा एक मैं कॉंपूटिशन लांच करने जा रहा हूं चाहिए एक दो दिन में कर लूँगा है मैं आपको भी निमंतरित करता हूं उसमें आईए है कि पीमो कार्यले के लिए मोबाइल एप कैस आइडियाज होगे ऐसे लोगों के टीम को फिर गूगल आफिस अमेरिका जाने का निमंतरन मिलेगा और दूसरा है एग्जिक्विशन आइडिया को इंप्लिमेंट करने वाला पूरा सौपफेर तैयर करना मैं चाहूंगा कि मेरे कार्याले को भी इस इंडिया टुमोरो जो इनोवेशन को लेकर करके आप चले हैं तो मुझे भी आप लोग मदद करें फिर एक बार मैं नहीं जानता मैं ज़र ज़्यादा ही समय ले लिया लेकिन मुझे अच्छा लगा बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यो